गीता के 2000 वर्ष बात तक धर्म के नाम पर संप्रदाय नहीं बने थे। इसी लिए गीता मज़भ मुप्त है। उस समय विश्व मनीशा में एक ही शास्त्र गूंज रहा था। उपनिशत सार गीता। मोक्ष और सम्रिद्ध का स्रोत गीता। शास्त्र पढ़ने की अपेक्षा उसका श्रमण अधिक लाबतायक है। क्यूंकि उच्चारन की शुद्धता इत्याद में एकाग्रता बंट जाती है। इसी लिए सरल भाषा में रूपांत्रित यथार्त गीता के ये कैसेट आपकी सेवा में प्रस्तत है। इनके श्रमण से बच्चे बच्चे में पास पडोस में परमात्मा के शुब संसकारों का संचार होगा। आपके घर आंगन का वायु मंडल भी तपो भूमी सा सुरुभित हो उठेगा। ओम। श्री परमात्मने नमा। यथार्थ गीता। श्रीमत भगवत गीता। अथाष्टमो अध्याया। सादवय अध्याय के अंत में योगेश्वर श्री कृष्ण ने कहा। कि पुन्य कर्म अर्थात नियत कर्म आराधना को करने वाले योगी संपूर्ण पापों से छूट कर उस व्याप्त ब्रह्म को जानते है। अर्थात कर्म कोई ऐसी वस्तु है जो व्याप्त ब्रह्म की जानकारी दिलाता है। उस कर्म को करने वाले व्याप्त ब्रह्म को, संपूर्ण कर्म को, संपूर्ण अध्यात्म को, संपूर्ण अधितैव, अधिभूत और अधियक्य सहित मुझको जानते हैं। अता कर्म कोई ऐसी वस्तु है जो इन सबसे परचित कराती है वे अंतकाल में भी मुझको ही जानते हैं उनकी जानकारी कभी विस्मृत नहीं होती इस पर अर्जुन ने इस अध्याय के प्रारंब में ही उनहीं शब्दों को दुहराते हुए प्रश्न रखा अर्जुन उवाच अधिभूत अंचकिम प्रोक्तम अधिदैवं की मुच्चते हे पुर्शोत्तम वो ब्रह्म क्या है अध्यात्म क्या है कर्म क्या है अधिभूत तथा अधिदैव किसे कह जाता है अधियग्य कथम कोत्र देहे स्मिन मधुसूदन प्रयाण कालेच कथम गेयो सिनियतात्म भिए हे मधुसूदन यहां अधियग्य कौन है और वो इस शरीर में कैसे है सिद्ध है के अधियग्य अर्थात यग्य का अधिश्ठाता कोई ऐसा पुरुष है जो मनुष्य शरीर के आधार वाला है समाहिच जित्वाले पुरुषों द्वारा अंत समय में आप किस प्रकार जानने में आते हैं इन सातों प्रश्णों का क्रम से निर्णय देने के लिए योगिश्वर शिरी क्रश्ण बोले श्री भगवानु वाच अक्षरम ब्रम्ह परमं स्वभावो ध्यात्म मुच्चते भूत भावो द्भव करो विसर्गह कर्म संकितह अक्षरम ब्रम्ह परमं जो अक्षय है जिसका अक्षय नहीं होता वही परम्ह है स्वभाव अध्यात्मम उच्च्चते स्वयम में स्थिर्भाव ही अध्यात्म अर्थात आत्मा का आधिपत्य है इससे पहले सब ही माया के आधिपत्ति में रहते हैं किन्तु जब स्वभाव अर्थात स्वरूप में स्थिर्भाव अर्थात स्वयं में स्थिर्भाव मिल जाता है तो आत्मा का ही आधिपत्ति उसमें प्रवाहित हो जाता है यही अध्यात्म है अध्यात्म की पराकाश्ठा है भूत भावोद भव कराब भूतों के वे भाव जो कुछ न कुछ उद्भव करते हैं अर्थात प्राणियों के वे संकल्ब जो भले अथवा बुरे संसकारों की संरचना करते हैं उनका विसर्ग अर्थात विसरजन उनका मिठ जाना ही कर्म की पराकाश्ठा है यही संपूर्ण कर्म है जिसके लिए योगेश्वर ने कहा था वो संपूर्ण कर्म को जानता है वहां कर्म पूर्ण है आगे आवशक्ता नहीं है नियत कर्म इस अवस्था में जबकि भूतों के विभाव जो कुछ न कुछ रचते हैं भले अथवा बुरे संस्कार संग्रह करते हैं बनाते हैं वे जब सर्वता शान्त हो जाएं यही कर्म की संपूर्णता है इसके आगे कर्म करने की आवशक्ता नहीं रह जाती अता कर्म कोई ऐसी वस्थु है जो भूतों के संपूर्ण संकल्पों को जिनसे कुछ न कुछ संसकार बनते हैं उनका शमन कर देती है कर्म का अर्थ है आराधना चिंतन जो यग्य में है अधिबूतं क्षरो भाव पुरुशश्चा अधि दैवतं अधियग्यो हमे वात्र देहे देह भृताम वर जब तक अक्षय भाव नहीं मिलता तब तक नश्थ होने वाले संपूर्ण ख्षर भाव अधिबूत अर्थात भूतों के अधिष्ठान है वही भूतों की उत्पत्ति के कारण है पुरुशचा अधिदैवतं और प्रकृति से परे जो परम पुरुश है वही अधिदैव अर्थात संपूर्ण देवों दैवी संपत का अधिष्ठाता है दैवी संपत उसी परम देव में विलय हो जाती है देह धारियों में श्रेष्ठ अर्जुन इस मनुष्य तन में मैं ही अधियग्य अर्थात यग्यों का अधिष्ठाता हूँ अता इसी शरीर में अव्यक्त स्वरूप में इस्थित महापुरुश्य अधी यग्य है। योगेश्वर श्री कृष्ण एक योगी थे जो संपूर्ण यग्यों का भोकता है। अंत में यग्य उसमें प्रवेश पा जाते हैं। वही परम स्वरूप मिल जाता है। इस प्रकार अर्जुन के छह प्रश्णों का समधान हुआ। अब अंतिम प्रश्ण की अंत काल में कैसे आप जानने में आते हैं। जो कभी विस्मृत नहीं होते। अंत काले चमामेव स्मरन मुक्त्वा कलेवरं। यह प्रयाति समधभावं यातिनास्त्यत्रसंशयं। यूगेश्वर श्री कृष्ण कहते हैं। जो पुरुष अंत काल में अर्थात मन के निरोध और विले काल में मेरा ही स्मरन करते हुए शरीर के संबंद को छोड़ अलग हो जाता है। वो मदभावं साक्षात मेरे स्वरूप को प्राप्त होता है। इसमें संशय नहीं है। शरीर का निधन शुद्ध अंतकाल नहीं है। मरने के बाद भी शरीरों का क्रम पीछे लगा रहता है। संचित संसकारों की सतय के मिट जाने के साथ ही मन का निरोध हो जाता है। और वो मन भी जब विलय हो जाता है तो वहीं पर अंतकाल है। जिसके बाद शरीरदारण नहीं करना पड़ता। यह क्रियात्मक है। किवल कहने से वार्ताक्रम से समझ में नहीं आता। जब तक वस्त्रों की तरह शरीर का परिवर्तन हो रहा है। तब तक शरीरों का अंत कहा हुआ। मन के निरोध और निरुद्ध मन के भी विलय काल में जीते जी शरीर के सम्मंधों का विच्छेद हो जाता है। यदि मरने के बाद ही यह स्थिति मिलती तो श्री कृष्ण भी पूर्ण नहीं होते। उन्होंने कहा कि अनेक जन्म के अभ्यास से प्राप्ति वाला ग्यानी साक्षात मेरा स्वरूप है। मैं वह हूं और वह मुझ में है। लेश मात्र भी उसमें और मुझ में अंतर नहीं है। यह जीते जी प्राप्ति है। जब फिर कभी शरीर न मिले, वहीं शरीरों का अंद है। ये तो वास्त्विक शरीरांद का चित्त्रण हुआ, जिसके पश्चाद जन्म नहीं लेना पड़ता है। दूसरा शरीरांत मृत्यु है, जो लोक प्रचलित है, किन्तु इस शरीरांत के पश्चाट पुना जन में लेना पड़ता है। कौन ते, मृत्यु के समय मनुष्य जिस भी भाव को स्मरण करता हुआ शरीर को त्यागता है, उस उसको ही प्राप्त होता है। तब तो बड़ा सस्ता सोदा है, हाँ जीवन मौज करें, मरने लगें तो भगवान का समरण कर लेंगे। किन्तु श्रीकृष्य कहते हैं, ऐसा होता नहीं। सदा तद भाव भावितः। उस ही भाव का चिंतन कर पाता है, जैसा जीवन भर किया है। वही विचार बर्बस आ जाता है, जिसका जीवन भर अभ्यास किया गया है। अन्यथा नहीं हो पाता। तस्मात सर्वेशु कालेशु मामनुस्मर युद्यचा। मै अर्पित मनो बुद्धी ही मामे वैश्यस्यसंशयं। इसलिए अर्जुन, तु हर समय मेरा स्मरन कर और युद्ध कर। मुझमे अर्पित मन और बुद्ध से युक्त होकर, तु निसंदे मुझे ही प्राप्त होगा। निरंतर चिंतन और युद्ध एक साथ कैसे संभाव है। हो सकता है कि निरंतर चिंतन और युद्ध का यही स्वरूप हो कि जय कनया लाल की जय भगवान की कहते रहें और बान चलाते रहें किन्तु स्मरण का स्वरूप अगली श्लोप में स्पष्ट करते हुई योगेश्वर कहते हैं अभ्यासयोगयुक्तेन चेतसानान्यगामिना परमंपुरुषंद्युर्यं यातिपार्थानुचिंतयन हे पार्थ उस स्मरण के लिए योग के अभ्यास से युक्त हुआ अर्थात मेरा चिंतन और योग का अभ्यास परियाय है मेरे सिवाए दूसरी और न जाने वाले चित्त से निरंतर चिंतन करने वाला परम प्रकाश स्वरूप दिव्य पुरुश अर्थात परमात्मा को प्राप्थ होता है मान लीजी कि ये पैंसिल भगवान है तो इसके सिवाए अन्य किसी वस्तु का स्मरर नहीं आना चाहिए स्मरर जब इतना सूक्ष में है कि इश्ट के अद्रिक्त दूसरी वस्तु का स्मरर भी न हो मन में तरंगे भी न आएं तो स्मरर और युद्ध दोनु एक साथ कैसे होंगे वस्तुता जब आप चित को सब और से समेट कर अपने एक आराध्य के स्मरर में प्रवृत्त होंगे तो उस समय मायक प्रवृत्तियां काम क्रोध राग द्वेश बाधा के रूप में सामने प्रकट ही है आप स्मरल करेंगे किन्तु वे आपके अंदर उद्वेक पैदा करेंगे आपका मन प्रवृत्तियों का पार-पाना ही युद्ध है निरंतर चिंतन द्वारा ही इनका अंत किया जाता है इसलिए निरंतर चिंतन के साथ ही युद्ध संभव है गीता का एक भीशलोग बाय मार काट का समर्थन नहीं करता चुन्तन किसका करें इस पर कहते हैं कविम पुराण मनुशासितारं अनोरनियाव समनुस्मरेत्यह सर्वस्यधातारम चिंत्यरूपं आदित्यवर्णम तमस परस्तात उस युद्ध के साथ वो पुरुष सरवग्य, अनादि, सबके नियंता, सूक्ष्म से भी अति सूक्ष्म, सबके धारन पोशन करने वाले किन्तु अचिंत्य, अर्थाद जब तक चित्त और चित्त की लहर हैं, तब तक वो दिखाई नहीं देता, चित्त के निरोध और विले मेरा चिंतन करता है, यहां कहते हैं परमात्मा का, अता उस परमात्मा के चिंतन, अर्थाद द्यान का माध्यम, तत्वस्थित महापुरुष है, इसी क्रम में प्रयान काले मन साचलेन, भक्त्या युक्तु योग बलेन चैवा, ब्रुहोर मध्ये प्राण मावेश्य सम्यत, सतंपरं पुरुषम उपैति दिव्यम जो निरंतर उस परमात्मा का स्मरण करता है, वो भक्त युक्त पुरुष प्रयान काले, मन के विली नवस्थाकाल में, योग बल से, अर्थाद उसी नियत कर्म के आचरह द्वारा, भ्रिकुटी के मध्य में प्राण को भली प्रकार स्थापित करके, अर्थाद प्राण अ प्रतम भली प्रकार शांत हो, सुरत इश्ट में ही स्थित हो, उस काल में, वो अचल मन अर्थाद स्थिर बुद्धिवाला पुरुष उस दिव्य पुरुष परमात्मा को प्राप्त होता है। अब ही उन्होंने कहा, निरंतर मेरा ही स्मरण कर। कैसे करें, तो इसी योगधारणा में स्थिर रहते हुए करना है। ऐसा करने वाला दिव्य पुरुष को ही प्राप्त होता है, जो कभी विस्मृत नहीं होता। यहां इस प्रशन का समाधान हुआ कि आप प्रयाण काल में किस प्रकार जानने में आते हैं। पाने योग्य पद का चित्र देखें, जो गीतामस्थान स्थान पर आया है। यदक्षरं वेदविदो वदंती, विशंती यद्यतयो वीतराणा। यदिच्छंतो ब्रह्मचर्यं चरंती, तत्ते पदं संग्रहेन प्रवक्षी। वेदविद, अर्थात अविदित तत्व को प्रत्यक्ष जानने वाले लोग, जिस परंपद को अक्षरम, अक्षय कहते हैं। वीतराग महात्मा जिसमें प्रवेश के लिए यतनशील रहते हैं। जिस परंपद को चाहने वाले ब्रह्मचर का पालन करते हैं। ब्रह्मचरे का आर्थ जननेंद्रिय मात्र का निरोध नहीं बल्कि ब्रह्म आचरति सब्रह्मचारी बायस पर्षों को मन से त्याग कर ब्रह्म का निरंतर चिंतन स्मरण ही ब्रह्मचरे है जो ब्रह्म का दर्शन करा उसी में स्थान दिला शांत हो जाता है इस आचरन से इंद्रिय सईयम ही नहीं, बल्कि सकलेंद्रिय सईयम स्वतर हो जाता है इस प्रकार जो प्रमचर का आचरन करते हैं जो हृदय में संग्रह करने योग्य है, धारण करने योग्य है, उस पद को मैं तेरे लिए कहूँगा वो पद है क्या, कैसे पाया जाता है इस पर योगेश्वर श्री कृष्ण कहते है सर्वद्वाराणि सैयम्य मनोरिदिनिरुध्यच मूर्ध्याधायात्मनः प्राणम सब इंद्रियों के दर्वाजों को रोक कर अर्थात वासनाओं से अलग रहकर मन को हिर्दय में स्थित करके ध्यान हिर्दय में ही धरा जाता है बाहर नहीं, पूजा बाहर नहीं होती और प्राण, अर्थात अंतह करन के व्यापार को मस्तिश्क में निरोध कर योग धारणा में स्थित होकर योग को धारण की रहना है, दूसरा तरीका नहीं है इस प्रकार स्थित होकर ओ मित्ये काक्षरम ब्रम्ह व्याहरन्मा मनुस्मरन यह प्रयाति त्यजन्देहं सयाति परमाम गतिम जो पुरुष ओम इती ओम इतना ही जो अक्षय ब्रम्ह का परिचायक है उसका जाप तथा मेरा स्मरन करता हुआ शरीर का त्याग कर जाता है वो पुरुष परम गति को प्राप्थ होता है श्रीक्रशन एक योगेश्वर परम तत्व में स्थित महापुरुष सद्गुरु थे योगेश्वर श्रीक्रशन ने बताया कि ओम अक्षय ब्रम्ह का परिचायक है तू उसका जब कर और ध्यान मेरा कर प्राप्थिके हर महापुरुष का नाम वही होता है जिसे वो प्राप्थ है इसलिए नाम ओम का बताया और रूप अपना योगेश्वर ने क्रिश्न क्रिश्न जपने का निर्देश नहीं दिया कालांतर में भावकों ने उनका भी नाम जपना आरंभ कर दिया और अपने शद्धा के अनुसार उसका फल भी पाते हैं जैसा कि मनुश्य की शद्धा जहां टिक जाती है वहां मैं ही उसकी शद्धा को पुष्ट करता तथा मैं ही फल का विदान भी करता श्री कृष्ण ओम पर बल देते हैं ओहम सओ अर्थात वो सत्ता मेरे भीतर है ये ओम भी उस परम सत्ता का परिचे देकर शान्त हो जाता है वास्तव में उस प्रभु के अनंत नाम है किम तु जब के लिए वही नाम सार्थक है जो छोटा हो श्वास में डल जाए और एक परमात्मा का ही बोध कराता हो उससे भिन अनेक देवी देवताओं की अविवेक पूर्ण कल्पना में उलजाकर लक्षे से द्रिष्ट नाहटा दे प्रारंभिक साधक नाम तो चबते हैं किन्तु महापुरुष के स्वरूप का ध्यान करने में हिचकते हैं वे अपनी अर्जित मान्यताओं का पूर्वा ग्रह छोड़ नहीं पाते वे किसी अन्य देवता का ध्यान करते हैं जिसका युगेश्वर श्री कृष्ण ने निशेद किया है अतह पूर्ण समर्पन के साथ किसी अनुभावी महापुरुष की शरण ले पुन्य पुरुषार्थ सबल होते ही कुतरकों का शमन और यथार्थ क्रिया में प्रवेश मिल जाएगा युगेश्वर श्री कृष्ण के अनुसार इस प्रकार ओम के जप और परमात्म स्वरूप सद्गुरु के स्वरूप का निरंतर स्मरण करने से मन का निरोद और विले हो जाता है और उसी क्षण शरीर के संबंध का त्याग हो जाता है केवल मरने से शरीर पीछा नहीं छोड़ता है अनन्य चेता सततम यूमाम स्मरति नित्यशह तस्याहं सुलभ पार्थ नित्ययुक तस्ययोगिनः मेरे अतरिक्त और कोई चित्त में है ही नहीं उस अन्य किसी का चिंतन न करता हुआ अर्थात अनन्य चित्त से स्थिर हुआ जो अन्वरत मेरा स्मरण करता है उस नित्यय मुझसे युक्त योगी के लिए मैं सुलभ हूँ आपके सुलभ होने से क्या मिलेगा मामु पेत्य पुनर जन्म दुखालयम शाश्वतम नाप्लुवन्ति महात्मानः समसिधिम परमाम गता मुझे प्राप्त कर वे दुखों के स्थान स्वरूप छण भंगुर पुनर जन्म को प्राप्त नहीं होते बलके परम सिध्ध को प्राप्त होते अर्थात मुझे प्राप्त होना अत्वा परम सिध्ध को प्राप्त होना एक ही बात है केवल भगवान ही ऐसे हैं जिनें पाकर उस पुरुष का पुनर्जन्म नहीं होता फिर पुनर्जन्म की सीमा कहां तक है अब्रह्म भुवना लोका पुनरावर्ति नौर्जुन मामुपेद्यतु कव्टे पुनर्जन्मन विद्यते अर्जुन ब्रह्मा से लेकर कीट पतंगादी सभी लोक पुनरावर्ति है जन्म लेने और मरने तथा पुना पुना इसी क्रम में चलने वाले है किन्तु कौन ते मुझे प्राप्थ होकर उस पुरुष का पुनर्जन्म नहीं होता धर्म ग्रंथों में लोक लोकांतरों की परिकल्पना इश्वर्पत की विभूतियों को बोध कराने के आंतरिक अनभाव या रूपक मात्र है अंतरिक्ष में न तो कोई ऐसा गड़ा है जहां कीड़े काटते हों और न ऐसे महल जिसे स्वर्ग कहा जाता हूं दैवी संपत से युक्त पुरुष देवता और आसुरी संपत से युक्त मनुष्य ही असुर है श्री कृष्ण के ही सगे संबंदी कंस राक्षस और बाड़ा सुर्दैत थे देव मानव तिरियक योनिया ही विभन लोग है श्री कृष्ण के ही अनुसार ये जीवात्मा मन सहित पाँचों इंद्रियों को लेकर जन्म जन्मांतर के संसकारों के अनुरूप नया शरीर धारण कर लेता है अमर कहे जाने वाले देवता भी मरण धर्मा है खीने पुन्ये मरत्य लोग कम विशन्त इससे बड़ी ख्षती क्या होगी वो देवतन ही किस काम का जिसमें संचित पुन्य भी समाप्त हो जाए देव लोग, पशु लोग, कीट पतंगादी लोग, भोग लोग मात रहे केवल मनुष्य ही कर्मों का रचैता है जिसके द्वारा वो उस परमधाम तक को प्राप्त कर सकता है जहां से पुनरा वर्तन नहीं होता यथार्थ कर्म का आचरण करके मनुष्य देवता बन जाए ब्रह्मा के स्थिति प्राप्त कर ले किन्तु वो पुनर जन्म से तब तक नहीं बच सकता जब तक कि मन के निरोध और विलय के साथ परमात्मा का साक्षात कार करके उसी परमभाव में स्थितना हो जाए उसका पुनर जन्म नहीं होना है किन्तु इस अव्यक्त स्थिति से पूर्व जब तक उसके पास अपनी बुद्धी है जब तक वो ब्रह्मा है जो हजार चतुर युगों की ब्रह्मा की राति और हजार चतुर युगों के उसके दिन को साक्षात जानते है वे पुरुष समय के तत्व को यथार्थ जानते हैं प्रस्तुत श्लोक में दिन और रात विद्या और अविद्या के रूपक है ब्रह्म विद्या से संयुक्त बुद्धी ब्रह्मा की प्रवेशिका तथा ब्रह्म विद्वरिष्ट बुद्धी ब्रह्मा की पराकाष्ठा है विद्या से संयुक्त बुद्धी ही ब्रह्मा का दिन है जब विद्या कार्यरत होती है उस समय योगी स्वरूप की और अग्रसर होता है अंतह करण की सहस्रों प्रवृत्यों में इश्वरी प्रकाश का संचार हो उठता है इस प्रकार अविद्या की रात्रियाने पर अंतह करण की सहस्रों प्रवृत्यों में माया का द्वन्व प्रवाहित होता है प्रकाश और अंधकार की यहीं तकसीमा है इसके पश्चात न तो अविद्या रह जाती है और न विद्या ही वो परम तत्व परमात्मा विदित हो जाता है जो इसे तत्व से भली प्रकार जानते हैं वे योगी जन काल के तत्व को जानने वाले हैं कि कब अविद्या की रात होती है कब विद्या का दिन आता है, काल का प्रभाव कहां तक है, अत्वा समय कहां तक पीछा करता है प्रारंबिक मनीशी अंता करण को जित, अत्वा कभी-कभी केवल बुद्धी कहकर संबोधित करते थे कालांतर में अंताकरण का विभाजन, मन, बुद्धी, चित और अहमकार की चार प्रमुख वृत्तियों में किया गया वैसे अंताकरण की प्रवृत्तियां अनंत हैं बुद्धी के अंतराल में ही अविद्या की रात्री होती है और उसी बुद्धि में विद्या का दिन भी होता है यही ब्रह्मा की रात्री और दिन है जगत रूपी रात्री में सभी जीव अचेत पड़े हैं प्रकृति में विचरन करती हुई उनकी बुद्धि उस प्रकाश स्वरूप को नहीं देख पाते हैं किन्तु योग का आचरन करने वाले योगी इससे जग जाते हैं वे स्वरूप की और बढ़ते हैं जैसा कि गोस्वामी तुलसीदास ने रामचरित मानस में लिखा है कबहु दिवस मह निबिडतम कबहु को प्रकट पतंग बिनसई उपजई ज्यान जिमी पाई कुसंग सुसंग विद्या से संयुक्त बुद्धी कुसंग पाकर अविद्या में परिणत हो जाती है पुना सुसंग से विद्या का संचार उसी बुद्धी में हो जाता है ये उतार चढ़ाओ पूर्ती परियंत लगा रहता है पूर्ति के पश्चात न बुद्धि है न ब्रह्मा न रात रहती है न दिन यही ब्रह्मा के दिन रात का रूपक है न हजारों साल की लंबी रात होती है न हजारों चतुर्युक का दिन ही होता है और न कहीं कोई चार मुख वाला ब्रह्मा ही है बुद्धि की उपर युक्त चार क्रमिक अवस्थाएं ही ब्रह्मा के चार मुख और अंता करण की चार प्रमुख प्रवृत्या ही उनके चत्र युग हैं रात और दिन इन्ही प्रवृत्यों में होते हैं जो पुरुष इसके भेद को तत्व से जानते हैं वे योगी जन काल के भेद को जानते हैं कि काल कहां तक पीछा करता है और कौन पुरुष काल से भी अतीत हो जाता है रात्री और दिन अविद्या और विद्या में होने वाले कारे को योगेश्वा श्रीकृष्ण स्पष्ट करते हैं ब्रह्मा के दिन के प्रवेशकाल में अर्थात विद्या दैवी संपत के प्रवेशकाल में संपूर प्राणी अव्यक्त बुद्धि में जाग्रित हो जाते हैं और रात्री के प्रवेशकाल में उसी अव्यक्त अद्रिश्य बुद्धी में जागरती के सुक्ष्म तत्व अचेत हो जाते हैं वे प्राणी अविद्या की रात्री में स्वरूप को स्पष्ट देख नहीं पातें किन्तु उनका अस्तित्व रहता है जागरित होने और अचेत होने का माध्यम ये बुद्धी है जो सब में अव्यक्त रहती है द्रिश्टी गोचर नहीं है भूतक ग्राम सेवायम भूत्वा भूत्वा प्रलियते रात्र्यागमेवश पार्थ प्रभवत्य रागमेवश पार्थ सब प्राणी इस प्रकार जागरित होकर प्रकृती से विवश होकर अविद्ध्या रूपी रात्र के आने पर अचेत हो जाते है वे नहीं देख पाते कि हमारा लक्ष क्या है दिन के प्रवेश काल में वे पुनह जागरित हो जाते है जब तक बुद्धी है तब तक इसके अंतराल में विद्या और अविद्या का क्रम चलता रहता है तब तक वो साधक ही है एक तो ब्रह्मा अर्थात बुद्धी अव्यत है इंद्रियों से दिखाई नहीं पड़ती और इससे भी परे सनातन अव्यक्त भाव है जो भूतों के नश्ट होने पर भी नश्ट नहीं होता अर्थात विद्या में सचेत और अविद्या में अचेत दिन में उत्पन और रात्री में विलीन भावों वाले अव्यक्त ब्रह्मा के भी मिट जाने पर वो सनातन अव्यक्त भाव मिलता है जो नश्ट नहीं होता बुद्धी में होने वाले उक्त दोनों उतार चढ़ाव जब मिट जाते हैं तब सनातन अव्यक्त भाव मिलता है जो मेरा परमधाम है जब सनातन अव्यक्त भाव प्राप्त हो गया तो बुद्धी भी उसी भाव में रंग जाती है उसी भाव को धारन कर लेती है इसलिए वो बुद्धी स्वयम तो मिट जाती है और उसके स्थान पर सनातन अव्यक्त भाव ही शेश बच्टा है अव्यक्तोक्षर इत्युक्तह तमाहु परमांगतिम् यंप्राप्यन निवर्तंते तध्धाम परमम्म्म उस सनातन अव्यक्त भाव को अक्षर अर्थात अविनाशी कह जाता है उसी को परमगति कहते हैं वही मेरा परमधाम है जिसे प्राप्थ होकर मनुष्य पीछे नहीं आते हैं उनका पुनर जन्म नहीं होता इस सनातन अव्यक्त भाव की प्राप्ति का विधान बताते हैं पुरुशह सपरपार्थ भक्त्याल अभ्यस्त्वनन्यया यस्यांत स्थानी भूतानी ये नसर्वमिदंततं पार्थ जिस परमात्मा के अंतरगत संपूर्ण भूत हैं जिससे संपूर्ण जगत व्याप्त हैं सनातन अव्यक्त भाव वाला वो प्रम पुरुश अनन्य भक्ति से प्राप्त होने योग्य है अनन्य भक्ति का तात्पर यह है कि परमात्मा के सिवाए अन्य किसी का स्मरण न करते हुए उनसे जुड़ जाए अनन्य भाव से लगने वाले पुरुष भी कब तक पुनर्जन की सीमा में हैं और कब वे पुनर्जन का अतिक्रमण कर जाते हैं इस पर योगेश्वर कहते हैं कर गये हुए योगी जन्म पुनर्जन को नहीं पाते और जिस काल में शरीर त्यागने पर पुनर्जन में पाते हैं मैं अब उस काल का वर्ण करता हूं अग्निर्जोतिरह शुकलह शन्मासा उत्तरा यडम् तत्रप्रयाता कच्छन्ति ब्रम्ह ब्रम्ह विदोजना शरीर संबंध का त्याग करते समय जिसके समक्ष जियोतिर में अग्नी चल रहा हो दिन का प्रकाश फैला हो सूर्य चमक रहा हो शुकल पक्ष का चंद्र बढ़ रहा हो उत्तरायन का निरब्र और सुन्दर आकाश हो उस काल में प्रयाण करने वाले ब्रम्ह वेत्ता योगी जन ब्रम्ह को प्राप्थ होते हैं अग्नी ब्रम्ह तेज का प्रतीक है दिन विद्या का प्रकाश है शुकल पक्ष निर्मलता का दियोतक है विवेग वैराग्य शम दम तेज और प्रग्या ये शड़ैश्वर्य ही शणमास है उर्द्व रेता स्थिती ही उत्तरायन है प्रकृति सिस्सर्वत्था परे इस अवस्था में जाने वाले ब्रम्ह वेत्ता योगी जन ब्रम्ह को प्राप्थ होते हैं उनका पुनर्जन्म नहीं होता किन्तु अनन्य चित्त से लगे हुए योगी जन यदि इस आलोग को प्र प्रून नहीं उनका क्या होता है इस पर कहते हैं धूमोरा त्रिस्त था क्रिश्णह शन्मासा दक्षिनायनम तत्रचांग्रमसं जोती योगी प्राप्यनिवर्तते जिसके प्रयान काल में धूआ फैल रहा हो योगाग्नी हो अग्नी यग्य प्रक्रिया में पाए जाने वाले अग्नी का स्वरूप है किन्तु धुए से आच्छादित हो अविद्या की रात्री हो अंधेरा हो कृष्ण पक्ष का चंद्रमा क्षीन हो रहा हो कालिमा का बाहुल्य हो शडविकारों अर्थात काम, क्रोध, लोब, मोह, मद और मतसर से युक्त दक्षिनायन अर्थात बहिर मुखी हो जो परमात्मा के प्रवेश से अभी बाहर है उस योगी को पुना जन्म लेना पड़ता है तो क्या शरीर के साथ उस योगी की साधना नश्ठ हो जाती है इस पर योगेश्वर श्री कृष्ण कहते है उपर युक्त शुक्ल और कृष्ण दोनों प्रकार की गतियां जगत में शाश्वत है अर्थाथ साधन का कभी विनाश नहीं होता एक अर्थाथ शुक्ल अवस्था में प्रयान करने वाला पीछे ना आने वाली परमगति को प्राप्थ होता है और दूसरी अवस्था में जिसमें ख्षेड प्रकाश तथा अभी कालिमा है ऐसी अवस्था को गया हुआ पीछे लोड़ता है जन्म लेता है जब तक पूर्ण प्रकाश नहीं मिलता तब तक उसे भजन करना है प्रश्न पूर्ण हुआ अब इसके लिए साधन पर पुनह बल देते हैं नैते स्रिती पार्थ जानन योगी मुईयति कष्चन तस्मात सर्वेशु कालेशु योग युक्तो भवार्जुन हे पार्थ इस प्रकार इन मारगों को जानकर कोई भी योगी मुहित नहीं होता वो जानता है कि पूर्ण प्रकाश पालेने पर ब्रह्म को प्राप्थ होगा और ख्षीन प्रकाश रहने पर भी पुनरजन में साधन का नाश नहीं होता दोनों गतियां शाश्वत है अतह अर्जुन तो सब काल में योग से युक्त हो अर्थात निरंतर साधन कर वेदेशु यग्येशु तपस्यु चैव दानेशु यत्पुन्य फलं प्रदिष्टं अत्येतितत्सर्वमिदं विदित्वा योगी परम्स्थानं पैतिचात्यं इसको साक्षातकार सहिद जानकर मानकर नहीं योगी वेद यग्य तप और दान के पुन्य फलों का निहसंदे अतिक्रमण कर जाता है और सनातन परमपत को प्राप्थ होता है अविदित्परमात्मा की साक्षात जानकारी का नाम वेद है वो अविदित्तत्व जब विदित हो ही गया तो अब कौन किसे जाने अता विदित होने के पश्चात वेदों से भी प्रयोजन समाप्त हो जाता है क्योंकि जानने वाला भिंद नहीं है यग्य अर्थात आराधना की नियत क्रिया आवश्यक थी किन्तु जब वो तत्व विदित हो गया तो किसके लिए भजन करें मन सहित इंद्रियों को लक्ष के अनुरूप तपाना तप है लक्ष प्राप्त होने पर किसके लिए तप करें मन, वचन और कर्म से सर्वतो भावेन समरपण का नाम दान है इन सब पुन्य फल है परमात्मा की प्राप्ति फल भी अब विलग नहीं है अता इन सब की अब आवशक्ता न रही वो योगी, यग्य, तप, दान, इत्याद के फल को भी पार कर जाता है वो परमपत को प्राप्त होता है निशकर इस अध्याय में पांच प्रमुख बिंदूओं पर विचार किया गया जिनमें सव प्रथम अध्याय साथ के अंत में योगेश्वर श्री कृष्ण द्वारा बीजा रोपित प्रश्णों को स्पश्ट समझाने की जिग्यासा से इस अध्याय के आरंभ में अर्जुन ने سात प्रश्ण किये कि भगवन, जिसे आपने कहा वै ब्रम्न क्या है, वै अध्यात्म क्या है वै संपूर्न कर्म क्या है अधिदैव, अधिभूत और अधियग्य क्या है और अंतकाल में आप किस प्रकार जानने में आते हैं कि कभी विस्मृत नहीं होते योगेश्वर श्री कृष्ट ने बताया कि जिसका विनाश नहीं होता वही परब्रम है स्वयम की उपलब्धिवाला परंभाव ही अध्यात्म है जिससे जीव माया के आधिपत्य से निकल कर आत्मा के आधिपत्य में हो जाता है वही अध्यात्म है और भूतों के वे भाव जो शुबह अथ्वा अशुबह संसकारों को उत्पन्न करते हैं उन भावों का रुक जाना विसरगह मिट जाना ही कर्म की संपूर्णता है इसके आगे कर्म करने की आवशक्ता नहीं रह जाती अता कर्म कोई ऐसी वस्तु है जो संसकारों के उद्गम को ही मिटा देता है इसी प्रकार खरभाव अधिभूत है अर्थात, नश्ट होने वाले ही भूतों को उत्पन करने में माध्यम है। वे ही भूतों के अधिश्ठाता है। परमपुरुषी अधिदैव है। उसमें दैवी संपद विलीन होती है। इस शरीर में अधियग्य मैं ही हूँ। अर्थात, जिसमें यग्य विले होते हैं, वे मैं हूँ। यग्य का अधिश्ठाता हूँ। वे मेरे स्वरूप को ही प्राप्त होता है। अर्थात, श्री कृष्ण एक योगी थे। अधियग्य कोई ऐसा पुरुष है जो इस शरीर में रहता है, बाहर नहीं। अंतिम प्रश्ण, कि अंत समय में आप किस प्रकार जानने में आते हैं। उन्होंने बताया, कि जो मेरा निरंतर स्मरण करते हैं, मेरे सिवाए किसी दूसरे विशय वस्तु का चिंतन नहीं आने देते, और ऐसा करते हुए शरीर का संबंध त्याग देते हैं, वे मेरे साक् स्वरूप को प्राप्त होते हैं, जिसे अंत में ही वही प्राप्त रहता है। शरीर की मृत्यों के साथ यह उपलब्दी होती हो ऐसी बात नहीं है। मरने पर ही मिलता, तो श्री कृष्ण पूर्ण ना होते। अनेक जन्मों में चलकर पाने वाला ज्यानी उनका स्वरूप स्वरूप न होता। मन का सर्वता निरोध और निरुध मन का भी विलेही अंत काल है। जहां फिर शरीरों की उत्पत्त का माध्यम शान्त हो जाता है। उस समय वह परमभाव में प्रवेश पा जाता है। उसका पुनर जन्म नहीं होता। इस प्राप्त के लिए उन्होंने स्मर्ण का विधान बताया अर्जुन निरंतर मेरा स्मर्ण कर और युद्ध कर दोनों एक साथ कैसे होंगे कदाचित ऐसा हो के जय गोपाल हे कृष्ण कहते रहें लाठी भी चलाते रहें स्मर्ण का स्वरूप स्पष्ट किया कि योग धारणा में स्थिर रहते हुए मेरे सिवाए अन्य किसी भी वस्तु का स्मर्ण न करते हुए निरंतर स्मर्ण कर जब स्मर्ण इतना सूक्ष्म है तो युद्ध कौन करेगा मान लीजिए यह पुस्तक भगवान है तो इसके अगल भगल की वस्तु सामने बैठे हुए लोग या अन्य देखी सुनी कोई वस्तु संकल्प में भी ना आए दिखाई न पड़े यदि दिखाई पड़ती है तो इस स्मर्ण नहीं है ऐसे इस स्मर्ण में युद्ध कैसा वस्तुते जब आप इस प्रकार निरंतर स्मर्ण में प्रवृत्ध होंगे तो उसी खण युद्ध का सही स्वरूप खड़ा होता है उस समय मायिक प्रवृत्तियां बाधा के रूप में प्रत्यक्षे ही है काम, क्रोध, राग, द्वेश, दुर्जय शत्रु है ये शत्रु स्मर्ण करने नहीं देंगे इनसे पार पाना ही युद्ध है इन शत्रुओं के मिठ जाने पर ही व्यक्ति परमगति को प्राप्थ होता है इस परमगति को पाने के लिए अर्जुन, तु जब तो ओम का और ध्यान मेरा कर अर्थात, श्रीकृष एक योगी थे नाम और रूप आराधना की कुंची है योगेश्वर श्रीकृष ने इस प्रश्न को भी लिया के पुनर जन्म क्या है उसमें कौन-कौन आते हैं उन्होंने बताया के ब्रम्हा से लेकर यावन मात्र जगत पुनरा वरती है और इन सब के समाप्त होने पर भी मेरा परम अव्यक्त भाव तथा उसमें स्थिति समाप्त नहीं होती इस योग में प्रविष्ट पुरुष की दो गतियां जो पूरण प्रकाश को प्राप्त शडैश वर्य संपन ओर्द वरेता है जिसमें लेश मात्र भी कमी नहीं है वह परमगति को प्राप्त होता है यदि उस योग करता में लेश मात्र भी कमी है कृष्ण पक्षसी कालिमा का संचार है ऐसी अवस्था में शरीर का समय समाप्त होने वाले योगी को जन्म लेना पड़ता है वह सामान जीव की तरह जन्म मरण के चक्कर में नहीं भसता बलके जन्म लेकर उससे आगे की शेश साधना को पूरा करता है इस प्रकार आगे के जन्म में उसी क्रिया से चलकर वह भी वहीं पहुँच जाता है जिसका नाम परमधाम है पहले भी श्री कृष्ण कह आए है कि इसका थोड़ा भी साधन जन्म मरण के महान भै से उद्धार कराके ही छोड़ता है दोनों रास्ते शाश्वत हैं अमिठ हैं इस बात को समझ कर कोई भी पुरुष योग से चलाय मान नहीं होता अर्जुन तू योगी बन योगी वेद तप यग्य और दान के भी पुन्य फ़लों का उलंगन कर जाता है परमगती को प्राप्त होता है इस अध्याय में स्थान स्थान पर परमगती का चित्रण किया गया है जिसे अव्यक्त अक्षय और अक्षर कहकर संबोधित किया गया है जिसका कभी च्षय अथ्वा विनाश नहीं होता अता ओम तच्चदिती श्रीमत भगवत गीता सूप निशत्सू ब्रह्म विद्यायाम योग शास्त्रे श्री कृष्ण अर्जुन समवादे अक्षर ब्रह्म योगो नाम अश्टमो अध्यायः इस प्रकार स्वामी अणगणानंकृत श्रीमत भगवत गीता के बहाश्य यथार्थ गीता का आठवा अध्याय पूर्ण होता है हर्योम तच्चद